औक्स ओफिस पर आयश्मान खुराना की बधाई हो का एक हपता पूरा कमाल ये इतने करोन आपका स्वागत करते हैं बॉले गराथ के गल्यारे में आयश्मान खुराना की बधाई हो की रिलीज ने 24 अक्टूबर को 7 दिनों का सफर पूरा कर लिया है और 60 करोन से अधिक बॉक्स ओफिस करेक्शन कर चुकी है सुपर हिट होने के रास्ते पर चल रही बधाई हो की इस रफ्तार को देखती हुए ट्रेट जानकारों ने 100 करोन कलब में जाने की भविस्वानी कर दी है अमितार सर्मा निर्देशित बधाई हो साल 2018 की उन फिल्मों में सामिन है जिनोंने अपने कंटेंट के दम पर अपनी साक बनाई और धाक जमाई है 24 सब्टूबर यानि की बुद्धवार को बधाई होने 5 करोन का कलेक्शन किया और इसके साथ फिल्म का नेट कलेक्शन 61.85 करोन हो चुका है 22 सब्टूबर यानि की सोमबार को फिल्म ने 5.65 करोन का कलेक्शन किया था पहले सोंबार का टेस्ट पास करने के बाद 23 अक्टूबर यानि की मंगलवार को भी फिल्म ने 5.50 करोण जमा किये फिल्म का 100 करोण कलब में पहुँचना लगभग तैमाना जा रहा है पस देखना ये है कि कितने दिल लगते हैं गौर तलब है कि इससे पहले 5 अक्टूबर को आई आईश्मान खुराना के अंदा दुन भी 59 करोण का सांदार कलेक्शन करके हिट घोसित की जा चुकी है इस सस्वन सीलर फिल्म को स्री राम रागवन ने डायट किया था तब्बू ने आईश्मान खुराना के साथ स्कीन स्पेस सेयर किया से तारीक से एक दिन पहले 18 अक्टूबर को रिलीज हुई बधाई हो ने 7.35 करोण की ओपनिंग ली थी हाला कि ट्रेट के जानकारों ने 5-6 करोण का अनुमान लगाया था दूसरे दिन याने की 19 अक्टूबर को दसहरे की छुटी में बधाई हो के लिए दर्सक सिनेमा गरों में तूट पड़े और सुक्रवार को 11.85 करोण का कलेक्शन हुआ जो ओपनिंग के मुकाबले तकरीबन 60 फिस्दी का उच्छाल था आक्रों के ये बड़त रिलीज के तीसरे दिन याने सुक्रवार को जारी रही और बधाई हो ने 12.80 करोण का कलेक्शन किया रविवार को बधाई हो 13.70 करोण मिले और इसके साथ ही चार दिन लंबे ओपनिंग बीकेंड में फिल्म ने 45.70 करोण का सांधार कलेक्शन कर लिया था बधाई हो एक मधवर्गिय परिवार की कहानी है जो एक बेहत समाजिक मुद्दो को एड्रेस करती है जवान बच्चों के माता पिता अगर संतानोत पत करते हैं तो इसे हमारे समाज में सही नहीं समझा जाता तराता की बाते की जाती है मजा कुड़ाया जाता है साधीक उम्र के बच्चे को खुद ये बात बड़ी अजीव लगती है कि उनके माता पिता ये कदम कैसे उठा सकते हैं बधाई हो ऐसी ही सोच पर मजा किया अंदाज में आगहात करती है इस फिल्म के नायक आईस्वान खुराना है जबकि उनके साथ सान्या मलहोतरा है जिन्नोंने आमिर खान के फिल्म दंगल से डिबू किया था साल भर्द्वाज की फिल्म पठाखा में ली डोल में नजाराई बधायों आईस्वान के माता पिता के रोल में नीना गुपता और गजराज राओ है दादी के किरदार में बेश्टन आइक्टर सुरेखा सीखरी को नजर अंदाज नहीं किया जा सकता अरहाल आईस्वान खुडाना के लिए ये जोनल नया नहीं है इससे पहले सुब मंगल सावधान और विक्की डोनर जैसी फिल्मों के जरिये वो भारतिये समाज में योन से जुड़ी मानिताओं और पूर्वा ग्रहों को प्यर्दे पर पेश कर चुके है आईस्वान ने वक्त के साथ खुद को बताओर बॉलिवुड एक्टर स्तावित किया है उनकी फिल्म का चैन उनकी सबसे बड़ी ताकत है आज के लिए बस इतना ही आप हमें कमेंट करके बताएए कि ये फिल्म कब तक 100 करोन का बिजनेस कर लेगी कर दो